कोलकाता रेप और मर्डर केस को लेकर सीबीआई की टीम पूरी तरह से एक्शन में है। सीबीआई की टीम इस केस को लेकर सच की तलाश कर रही है और इसी कड़ी में आरजीकर अस्पताल के तत्कालीन प्रिंसिपल संदीप घोष से लंबी पूछताछ भी हुई। दावा किया जा रहा है कि पूछताछ में सीबीआई को अहम सुराग लगे हैं। उधर सीबीआई की टीम आरोपी Sanjay Roy के दिमाग में छिपे सच का पता लगाने में जुटी है।
कोई रिजल्ट नहीं मिला है अभी तक। इस, इस जो इंक्वायरी चल रहा है इसका कोई रिजल्ट नहीं अभी तक मिला है। इसके लिए आशा करने के बाद हम क्या कर सकते हैं? इसका कोई रिजल्ट नहीं अभी तक मिला है।
इसका कोई रिजल्ट नहीं अभी तक मिला है।
इसके लिए आशा करने के बाद हम क्या कर सकते हैं?
इसलिए आशा करने के बाद क्या
तुम्हारा नाम, तुम क्या करते हो, तुम्हारे परिवार में कौन कौन है, तुम्हारे पास कितने मोबाइल फोन हैं, उनके नंबर बताओ, अपने दोस्तों के नाम बताओ, तुम्हारी किसी से कोई दुश्मनी है तो उनके नाम बताओ, घटना के दिन क्या क्या किया, कहां कहां गए थे, किस किस से मुलाकात की, वारदात की रात क्या तुमने शराब पी थी, क्या तुम नशे के आदी हो, वारदात की रात तुमने अस्पताल में क्या किया, तुम सेमिनार हॉल में क्यों गए थे, तुमने पीड़िता को कहां देखा था, क्या तुम्हारी पीड़िता से कोई बात हुई थी, तुम्हें डर नहीं लगा उसकी हत्या करते वक्त, वारदात के वक्त तुम कहां गए थे, किस किस को फोन किया था, क्या किसी को वारदात के बारे में बताया था, फोन वीडियो देखने की लत कब से है। ये वो सवाल हैं जो सीबीआई आरोपी Sanjay Roy से साइकोलॉजिकल टेस्ट के दौरान पूछ सकती है। साइकोलॉजिकल टेस्ट क्या होता है? साइकोलॉजिकल टेस्ट कैसे होता है? साइकोलॉजिकल टेस्ट में क्या आरोपी पूरा सच उगल देता है? साइकोलॉजिकल ऑटोप्सी एक तरह से अपराधी के दिमाग का साइकोलॉजिकल पोस्टमार्टम होता है। पांच डॉक्टरों की सीबीआई की सीएफएसएल टीम यह टेस्ट करने कोलकाता पहुंची है। इस टेस्ट में Sanjay Roy के दिमाग का अध्ययन या दूसरे शब्दों में कहा जाए तो उसके दिमाग का मनोवैज्ञानिक तरीके से पोस्टमार्टम किया जाएगा। इस टेस्ट के लिए सीबीआई को किसी तरह के कोर्ट की परमिशन की जरूरत नहीं पड़ती है। अहम बात यह है कि इस टेस्ट के निष्कर्ष के बाद आरोपी का कोर्ट की परमिशन से brain mapping, lie detector, narco test कराया जा सकता है अगर जरूरत पड़ती है तो। इस टेस्ट में सीबीआई लेपर्ड वॉइस एनालिसिस यानी झूठ पकड़ने के एक उपकरण में Sanjay Roy की आवाज को डाल सकती है और उस वॉइस के जरिए यह पता करने की कोशिश कर सकती है कि आरोपी से जो सवाल पूछे गए हैं उनके जवाब देते वक्त क्या यह आवाज उसका सही जवाब दे रही थी।
सीबीआई Sanjay Roy से वारदात से जुड़ा हर एक राज उगलवाना चाहती है। संजय रॉय ही वो शख्स था जिसका ब्लूटूथ सेमिनार हॉल से बरामद हुआ था और उसके अगले दिन कोलकाता पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया। हालांकि कोलकाता पुलिस संजय रॉय की गिरफ्तारी को इस केस का फाइनल मान रही थी, लेकिन यह मामला अब कहीं आगे निकल गया है।
आरोपी संजय रॉय क्या वारदात को अंजाम देने वाला अकेला शख्स है? क्या संजय रॉय घटना से जुड़े राज छिपाने की कोशिश कर रहा है? क्या संजय रॉय पर किसी तरह का कोई दबाव है? इन सवालों के जवाब फिलहाल हवा में तैर रहे हैं। कहा तो यह भी जा रहा है कि संजय रॉय की डील डॉल ऐसी नहीं दिख रही कि वो ट्रेनी डॉक्टर को अकेले काबू कर सके, लेकिन सिक्के का दूसरा पहलू यह है कि संजय रॉय ने वारदात की रात शराब पी थी, तो फिर वहशीपन में सीमाएं टूट जाती हैं। मतलब घूम फिरकर ट्रेनी डॉक्टर के साथ हुई दरिंदगी केस की सुई वहीं पहुंच जाती है कि आठ और नौ अगस्त की दरमियानी रात को कोलकाता के आरजी कर अस्पताल के सेमिनार हॉल में क्या हुआ था, संजय रॉय कैसे पकड़ा गया, यह समझना भी बहुत दिलचस्प है। संजय रॉय अक्सर आरजी कर अस्पताल आता था, कभी किसी को भर्ती कराने, कभी किसी भर्ती कराए मरीज को देखने। लिहाजा वो अस्पताल के दूसरे स्टाफ से हिला मिला था, लिहाजा उस पर पहले तो किसी को शक नहीं हुआ। लेकिन पुलिस ने जब सी सी टी वी फुटेज खंगालना शुरू किया तो संजय रॉय एकमात्र वो शख्स दिखा जो अस्पताल का स्टाफ नहीं था। यही नहीं, वारदात की रात वो सेमिनार हॉल में एंट्री करते वक्त भी दिखा। पुलिस को शक हुआ, संजय रॉय को पुलिस ने पकड़ा और जब सेमिनार हॉल से मिले ब्लूटूथ ईयरफोन से संजय का मोबाइल कनेक्ट किया गया तो क्लियर हो गया कि संजय रॉय इस केस में इन्वॉल्व था।
उधर हरियाणा के रोहतक से हैरान करने वाली खबर आई है। यहां मेडिकल कॉलेज की एक छात्रा के साथ मारपीट की घटना सामने आई। मारपीट का आरोपी पी जी डॉक्टर है। आरोप है कि सोलह अगस्त की शाम को आरोपी ने मेडिकल कैंपस से मेडिकल छात्रा को अगवा किया और उसे अपनी गाड़ी में रात में अंबाला और चंडीगढ़ लेकर गया।
कोलकाता में ट्रेनी डॉक्टर से हुई हैवानियत और हत्या की खौफनाक वारदात को देश अभी भूला नहीं है। डॉक्टर बेटी के साथ हुई हैवानियत पर पूरा देश आक्रोश में है कि अचानक महिला डॉक्टर से हैवानियत का नया मामला हरियाणा के रोहतक से सामने आया है, जहां मेडिकल कॉलेज की छात्रा का किडनैप किया गया और फिर उसके साथ मारपीट की गई।
मेरे साथ सात महीने से टॉर्चर हो रहा है। फैकल्टी से, जिनका नाम है doctor Maninder Kaushik, anatomy first year P G M D कर रहे हैं वो यहाँ से। सात सात महीने से वो मेरे पीछे पड़े हुए हैं। जब जब उन्हें बोलती हूँ कि मेरे को उनके साथ नहीं रहना है तो मेरे को वो मारते हैं, मेरे को टॉर्चर करते हैं, मेरा सामान ले लेते हैं, कहते हैं तेरी अटेंडेंस शॉर्ट कर दूंगा, तेरे को पेपर में नहीं बैठने दूंगा।
दरअसल सोलह अगस्त को रोहतक मेडिकल कैंपस से महिला डॉक्टर को अगवा किया गया। आरोपी उसे अपनी गाड़ी में रात में अंबाला और चंडीगढ़ लेकर गया, जहां उसके साथ मारपीट की गई। इसके बाद सत्रह अगस्त को आरोपी ने डॉक्टर को छोड़ दिया। शुरुआती जांच में सामने आया कि पीड़ित छात्रा और आरोपी डॉक्टर दोनों पीजीआईएमएस से ताल्लुक रखते हैं। पीड़ित छात्रा बी डी एस की पढ़ाई कर रही है, जबकि आरोपी डॉक्टर मनिंदर कौशिक एनाटॉमी विभाग में पी जी का स्टूडेंट है। करीब पांच छह महीनों से दोनों एक दूसरे को जानते हैं। लड़की के बयान और जांच में अभी तक यौन उत्पीड़न या रेप का कोई मामला सामने नहीं आया है। पुलिस ने मामले की गंभीरता को देखते हुए छापेमारी कर आरोपी डॉक्टर को गिरफ्तार कर लिया है। फिलहाल आरोपी रेजिडेंट डॉक्टर को निष्कासित कर दिया गया है। ऐसे में सवाल है कि अगर महिला डॉक्टर अपने साथी डॉक्टरों के बीच ही सुरक्षित नहीं है तो फिर सुरक्षा कहां है?
राजधानी जयपुर से बड़ी खबर है, जहां पर डेयरी कलेक्शन एजेंट से आठ लाख रुपए की बड़ी लूट को अंजाम दिया गया है। कार में बदमाश सवार होकर आए और इस वारदात को अंजाम देकर फरार भी हो गए। बजाज नगर थाना इलाके के एस बी आई बैंक के पास ये घटना घटी है। सूचना पर बजाज नगर थाना पुलिस पहुंची। बदमाशों को पकड़ने के लिए पुलिस ने नाकेबंदी करना शुरू कर दिया है। अब कार्रवाई को अंजाम देने के लिए लगातार कोशिशें चल रही हैं पुलिस की। जयपुर से बड़ी खबर बता रहे हैं, राजधानी में एक बड़ी लूट को अंजाम दिया गया है। डेयरी कलेक्शन एजेंट के साथ लूटपाट हुई है। आठ लाख रुपए की लूटपाट बताई जा रही है। बताया जा रहा है कि कार में सवार होकर बदमाश आए थे, जिन्होंने ये वारदात को अंजाम दिया और बहुत ही आसानी से फरार भी हो गए। बजाज नगर थाना इलाके के पास जो एस बी आई बैंक है, वहां बताया जा रहा है इस घटना को अंजाम दिया गया है। हालांकि पुलिस अब एक्टिव हो चुकी है। बदमाशों को पकड़ने के लिए पुलिस ने शहर में नाकेबंदी करना शुरू कर दिया है। जल्द से जल्द दावा यही है कि बदमाशों तक पहुंचेगी पुलिस, उन्हें पकड़ेगी, गिरफ्तार करेगी, लेकिन कब तक ये सवाल बना हुआ है। एक बार फिर यहां पर लूटपाट की घटना को अंजाम दिया गया। राजधानी जयपुर से बड़ी खबर है, जहां पर डेयरी कलेक्शन एजेंट से आठ लाख रुपए की लूटपाट को अंजाम दिया गया है। विष्णु हमारे संवाददाता इस खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ जुड़ गए हैं। विष्णु, नाकेबंदी की कार्रवाई तो शुरू कर दी गई है, कुछ सुराग अब तक कितने बदमाश थे?
देखिए बिल्कुल स्विफ्ट कार में तीन से चार बदमाश सवार होने की बात सामने आई है। और इस वक्त मैं जहां खड़ा हूं ये वही जगह है जहां पर दिन दहाड़े अभी कुछ देर पहले ही डेयरी के कैश कलेक्शन एजेंट फुरकान के साथ में लूट की वारदात को यहां पर अंजाम दिया था। मैं दिखा रहा हूं कि इसी रोड से यानी झालाना की तरफ से जो कैश कलेक्शन एजेंट था वो बाइक पर बजाज नगर की तरफ आ रहा था और उसी के पीछे स्विफ्ट कार में सवार बदमाश पीछा करते करते यहाँ पर आए और इसी जगह पर जो ये एजी कॉलोनी के ठीक सामने ये जो आई सी आई सी आई बैंक का जो अपना ए टी एम दिख रहा है, यहीं पर बदमाशों ने सबसे पहले बाइक को टक्कर मारी एजेंट के और जब वो गिर गया उसके बाद में कैश कलेक्शन का जो करीब आठ लाख रुपए से भरा हुआ बैग था उस बैग को लूट करके बदमाश यहाँ से फरार हो गए। बदमाश इसी रास्ते से स्विफ्ट कार से यहाँ पर आए थे जहाँ मैं खड़ा हूँ। यहाँ पर कलेक्शन एजेंट की बाइक को टक्कर मारते और उसके बाद में वापस से इसी रास्ते से यू टर्न लेते हुए ये बदमाश, ये लुटेरे वापस से झालाना की तरफ भाग गए। तो ए सी पी आदित्य पूनिया, उसके अलावा एस एच ओ बजाज नगर आ, वो मौके पर पहुंचे। वहां पर सी सी टी वी फुटेज खंगाले जा रहे हैं कि कहां किस जगह से आखिरी बार कलेक्शन एजेंट फुरकान रुपए का बैग लेकर के रवाना हुआ था। तो बहुत बड़ी वारदात आज रक्षाबंधन के दिन हुई है। नाकाबंदी जयपुर शहर में करवा दी गई है और पुलिस का मानना है कि जो कार है वो लगभग यहाँ से अब शहर से बाहर की तरफ निकल चुकी है।
हम्म
पुलिस का यह भी मानना है कि जो कार सवार बदमाश थे,
मौका वारदात पर हमारे संवाददाता खुद विष्णु वहां से लाइव हमें जानकारी दे रहे हैं। जो ये अब तक बातें समझ में आ रही हैं, क्या ये माना जाए कि पहले से रेकी की गई थी और उसके बाद बदमाशों ने इस वारदात को अंजाम दिया है? विष्णु।
बिल्कुल बिल्कुल देखिए बदमाशों ने सबसे पहले रैकी की है। रैकी करने के बाद इस वारदात को अंजाम दिया। चूंकि ये रोड आप देख सकते हैं कि एकदम सूनी पड़ी पड़ी हुई है, रक्षाबंधन है, छुट्टी का भी दिन है, तो ऐसे में एजी कॉलोनी के सामने ये रोड जो बाजार उधर झालाना की तरफ से आ रहा है, ये रोड बिल्कुल सुनसान पड़ा है और इसी का फायदा उठाते हुए कार सवार बदमाशों ने यहाँ पर लूट की वारदात को अंजाम दिया।
हम्म
जिस जगह मैं खड़ा हूँ ठीक इसी जगह पर बदमाशों ने सबसे पहले बाइक को टक्कर मारी। इसके बाद जब कलेक्शन एजेंट फुरकान की बाइक फिसली, वो गिर गया। उसके बाद गिरने के बाद बदमाशों ने वापस से इसी जगह से तुरंत यू टर्न लिया और यू टर्न लेने के बाद में वापस से वे लोग झालाना की तरफ भाग निकले। जब तक पुलिस को सूचना मिलती तब तक बदमाश यहाँ से फरार हो चुके थे और उसके बाद ही पुलिस मौके पर पहुंची, नाकाबंदी करवाई गई। लेकिन मानना यही जा रहा है कि बदमाश शहर से बाहर निकल चुके होंगे और इसीलिए फुटेज के नंबरों के आधार पर इन जो फुटेज देखी जा रही है उनमें कार नंबरों के आधार के पर ही कार के जो पीछा किया जा रहा है उसकी नाकाबंदी करवाई गई ताकि जल्द से जल्द बदमाश पकड़े जा सके। लेकिन अब तक बदमाशों का कोई सुराग नहीं लगाया। जी
डेयरी कलेक्शन एजेंट से अगर बातचीत पुलिस की हुई है, उसने क्या बताया है, किस तरीके से वारदात को अंजाम दिया गया, क्या उसको ये अंदाजा था कि कोई उसका पीछा कर रहा है, और ये आठ लाख रुपए जो एजेंट के पास थे ये आखिरकार कहां लेकर जा रहे थे?
देखिए, फुरकान जो कलेक्शन एजेंट है वो आज रोजाना की तरह डेयरी का जो बूथ जो जो कलेक्शन होता है, जो इकट्ठा बहुत पैसा होता है, वो लेकर के निकला था और उसका कहना है कि वो यहीं से बैग लेकर के आया, बैग में आठ लाख रुपए रखे थे, उन रुपयों को लेते हुए वो अलग अलग जगह से इकट्ठा करते हुए यहाँ से गुजरता है। लेकिन चूंकि इस पूरी घटना के घटना में बाइक के गिरने की वजह से चूंकि बदमाशों ने अपनी कार से एजेंट के बाइक को टक्कर मारी थी, ऐसे में फुरकान के चोटें भी आई हैं, उसे लेकर के पुलिस फिलहाल प्रारंभिक उपचार के लिए हॉस्पिटल लेकर के पहुंची है।
जी
लेकिन वहीं पर दूसरी टीम में ए सी पी आदित्य पूनिया, एस एच ओ राण सिंह सोडा, ये सभी लोग सी सी टी वी फुटेज खंगाल रहे हैं कि कहीं ना कहीं कहीं कोई सुराग पुलिस को मिले और बदमाश पकड़े जाएं।
हम्म
तो सुनसान रोड का फायदा उठाते हुए बदमाशों ने रैकी करने के बाद ही आठ लाख रुपए की लूट की वारदात को अंजाम दिया और ये वही जगह बजाज नगर में।
बिल्कुल विष्णु, और देखना होगा कब तक बदमाशों को पुलिस पकड़ पाएगी, क्योंकि आप जिस तरह से बता रहे हैं कि अब इतने घंटे बीत चुके हैं, जाहिर तौर पर वो शहर के बाहर भी निकल गए होंगे। शुक्रिया तमाम जानकारी मौका वारदात से हम तक पहुंचाने के लिए। खबरों में आगे बढ़ते हैं, उदयपुर का रुख करते हैं, जहां पर जनजीवन अब धीरे धीरे पटरी पर आने लगा है। मौके से जायजा लिया हमारे संवाददाता ने।
चाकूबाजी का मामला अब शांत होता जा रहा है और पर्यटकों की यह नगरी उदयपुर अब शांति की राह पर चल पड़ी है। दो दिनों तक शुक्रवार और शनिवार को इस शहर में भारी उपद्रव देखने को मिला था, जहां आगजनी और तोड़फोड़ की दर्जनों घटनाएं हुई। लेकिन उसके बाद जिला प्रशासन की अपील, अफवाहों से दूर रहने की अपील और इसके अलावा उदयपुर पुलिस की सख्ती ने उदयपुर में शांति का माहौल बना दिया। फिलहाल आज राखी का दिन है, त्योहार का दिन है, उससे पहले उदयपुर में शांति होना उदयपुर वासियों के लिए एक राहत की खबर लाया है। और ये पर्यटकों की नगरी है, ऐसे में पर्यटकों के लिए भी ये राहत की बात है कि अब वे फिर से उदयपुर घूमने के लिए आ सकते हैं। कपिल श्रीमाली, न्यूज़ अठारह, उदयपुर।
हालांकि एस पी योगेश गोयल ने लोगों से अपील की है कि अफवाहों पर कतई ध्यान न दें।
आज रक्षाबंधन का त्योहार है। बाजार में सब जगह सर्वत्र सामान्य स्थिति है। अतिरिक्त चहल पहल है, त्योहार है इसलिए, और सभी जगह बाजार में सामान्य दुकानें खुली हुई हैं। सभी लोग अच्छे तरीके से उत्साहपूर्वक अपना त्योहार मनाएं और पुलिस सर्वत्र सभी पॉइंटों पर उपलब्ध है। लगातार हम मोबाइल है, गश्त कर रहे हैं, निगरानी कर रहे हैं, इसलिए इस दृष्टि से किसी को भी परेशान होने की जरूरत नहीं।
अमेरिका कोर्ट ने मुंबई हमलों के गुनाहगार तहव्वुर राणा को भारत प्रत्यार्पित करने का आदेश दे दिया है। मुंबई हमलों के मास्टरमाइंड तहव्वुर राणा ने कई साल तक कोशिश की थी कि वो उसका प्रत्यार्पण भारत ना हो, लेकिन उसे कामयाबी नहीं मिली। अब उसे भारत लाने का रास्ता साफ हो गया है। इस खबर के बाद पाकिस्तान का खून सूख गया है और लश्कर चीफ हाफिज सईद के होश फाख्ता हो गए। ये रिपोर्ट देखिए।
Bharat लाया जाएगा छब्बीस ग्यारह हमले का गुनहगार। तहव्वुर भारत आएगा, हमले के राज खोलेगा। अमेरिका की जेल में बंद तहव्वुर राणा के गुनाहों का पूरा हिसाब भारत में होने वाला है। मुंबई हमलों का साजिशकर्ता तहव्वुर राणा के भारत लाए जाने का काउंटडाउन शुरू हो चुका है। मुंबई आतंकी हमलों में शामिल तहव्वुर राणा को अमेरिका की अदालत ने बड़ा झटका दिया है। अमेरिकी कोर्ट ने फैसला सुनाया कि पाकिस्तानी मूल के तहव्वुर राणा को प्रत्यर्पण संधि के तहत भारत को प्रत्यर्पित किया जा सकता है। राणा ने भारत में जाने से बचने के लिए हथकंडे अपनाए थे। उसके काउंसिल ने दलील दी थी कि किसी व्यक्ति को एक अपराध के लिए दो बार दंडित नहीं किए जाने के कानून के तहत राणा को अमेरिका की जेल में ही रखा जाना चाहिए। लेकिन इस बार तहव्वुर की दलील काम नहीं आई। कोर्ट की तरफ से जारी किए गए प्रत्यर्पण ऑर्डर के मुताबिक सात सितंबर दो हज़ार नौ को तहव्वुर राणा ने डेविड कोलमैन हेडली से कहा था कि मुंबई हमले में मारे जाने वाले नौ आतंकियों को पाकिस्तानी सेना का सबसे ऊंचा सम्मान निशान हैदर दिया जाना चाहिए। उसने हेडली से यह भी कहा था कि मुंबई हमले की साजिश में मदद करने वाले एक साथी को बताए कि उसे टॉप क्लास का मेडल मिलना चाहिए।
की डेट में तहावुर हुसैन राणा का एक्स्ट्राडिशन हिंदुस्तान में हो सकता है। ये एक welcome step है और इससे दोनों देशों को टेररिज्म के खिलाफ लड़ने में मदद मिलेगी और दोनों के रिश्तों में प्रगाढ़ता तो आएगी ही आएगी। एक इंटरनेशनल टेररिज्म के अगेंस्ट ऐसा एक चार्टर बनना चाहिए जिससे कि इस तरीके का एक्स्ट्राडिशन सारे देशों के बीच में संभव हो सके।
राणा के साथी हेडली को अक्टूबर दो हज़ार नौ में अमेरिकी अधिकारियों ने गिरफ्तार किया था और मुंबई हमलों में शामिल होने के लिए उसे पैंतीस साल की सजा सुनाई गई थी। भारत और अमेरिका के बीच प्रत्यर्पण संधि में प्रावधान है कि अगर कोई व्यक्ति भारत में कोई अपराध करता है और अगर उसे अमेरिका की धरती पर पकड़ा जाता है तो भारत उसके प्रत्यर्पण की मांग कर सकता है। कई रिपोर्ट्स के मुताबिक हेडली ने अमेरिका से सौदा किया था कि वो उनके साथ पूरा सहयोग करेगा, बशर्ते उसे भारत या पाकिस्तान प्रत्यर्पित नहीं किया जाए। राणा के खिलाफ अगस्त दो हज़ार अठारह में भारत की नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के स्पेशल कोर्ट ने भी गिरफ्तार वारंट जारी किया था। राणा अपने बचपन के दोस्त डेविड कोलमैन हेडली के साथ मुंबई हमलों की साजिश में शामिल था। पाकिस्तान में दो हज़ार छह से दो हज़ार आठ के बीच साजिश रची गई थी। इसके लिए राणा लश्कर के कैंप में भी गया था। इस खबर को सुनकर तहव्वुर राणा जितना परेशान है, उससे ज्यादा तो पाकिस्तान खुफिया एजेंसी I S I और लश्कर के होश उड़े हुए हैं, क्योंकि अब तहव्वुर भारतीय खुफिया एजेंसी के सामने पाकिस्तान को बेनकाब करेगा। लश्कर ने आतंकी हमले की साजिश कैसे रची और इसमें कौन कौन शामिल है, उसके पूरे राज उगलेगा।
राजस्थान के लोगों के लिए महत्वपूर्ण खबर। दरअसल प्रदेश में माना जा रहा है कि बिजली का संकट गहरा सकता है। दरअसल झालावाड़ जिले में स्थित काली सिंध थर्मल पावर प्लांट की पहली यूनिट बॉयलर ट्यूब में लीकेज के चलते बंद हो गई है, जिससे छह सौ मेगावाट विद्युत उत्पादन प्रभावित हुआ है। तो वहीं दूसरी यूनिट से भी फिलहाल पर्याप्त विद्युत उत्पादन नहीं हो पा रहा है। काली सिंध थर्मल के इंजीनियर्स थर्मल के खराब यूनिट को फिर से शुरू करने की कोशिशों में जुटे हुए हैं। बता दें कि पिछले तीन से चार महीनों के दौरान काली सिंध थर्मल पावर प्लांट की कई बार यूनिट में खराबी आ चुकी है। ऐसे में बार बार तकनीकी खराबी आने से प्रदेश में विद्युत उत्पादन को झटका लगता है। श्रीगंगानगर के सूरतगढ़ उपखंड क्षेत्र के गांव सिक्स डी बी एन में ग्रामीणों का धरना लगातार दूसरे दिन भी जारी है। एक काले हिरण और खरगोश के शिकार से आक्रोशित वन्यजीव प्रेमी रविवार को धरने पर बैठ गए थे। प्रदर्शनकारियों की मांग रही कि जल्द से जल्द शिकारियों की गिरफ्तारी हो। इसके साथ ही वो जिला वन अधिकारी और स्थानीय वन कर्मियों को निलंबित करने की भी मांग कर रहे हैं। ग्रामीणों ने प्रशासन से साफ साफ कह दिया है कि जब तक उनकी मांगे पूरी नहीं हो जाती तब तक वो धरने पर बैठे रहेंगे।
गुरुदेव साक्षात परब्रह्म तस्मै श्री गुरुदेव गुरु कृपा।
राजसमंद जिले की काकरोली थाना पुलिस ने अवैध हथियारों की सप्लाई करने वाले दो आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। दोनों की पहचान नीमच निवासी जफर कुरैशी और निम्बाहेड़ा निवासी मोहम्मद तबरेज के तौर पर हुई है। पुलिस ने आरोपियों से एक पिस्टल भी बरामद की है। इन पर आरोप है कि पिछले दिनों फायरिंग करने वाले आरोपियों को इन्होंने पिस्टल उपलब्ध कराई थी। साथ ही अब पुलिस किस किस को हथियार उपलब्ध कराए गए हैं, इस बारे में जानकारी जुटाने की कोशिश कर रही है। खबर दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे की, जो मौत का एक्सप्रेसवे बनता जा रहा है। दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे को शुरू हुए लगभग दो साल ही पूरे होने को हैं, लेकिन पहले मानसून में ही इस एक्सप्रेसवे की पोल खुल गई है। जर्मन तकनीक से इस एक्सप्रेसवे को बनाने का दावा किया गया था, लेकिन ये तकनीक तो फेल हो गई। देश की इमेज को विदेश तक दर्शाने वाले इस एक्सप्रेसवे की हालत देखकर अब हर किसी को इस एक्सप्रेसवे पर गुजरने से डर लगने लगा है और इसके निर्माण पर सवाल भी उठ रहे हैं।
मोदी जी ने द्वारका एक्सप्रेसवे का लोकार्पण किया था। द्वारका एक्सप्रेसवे और जो दिल्ली मुंबई हाईवे है अभी उसका काम बहुत स्थानों पर चल रहा है, लेकिन जब रोड पर गाड़ी चलेगी तो उसकी मेंटेनेंस भी लगातार होने की आवश्यकता है। इम्पोर्टेंट ये होता है कि कोई भी समस्या आती है तो उसको तुरंत रिपेयर होना, उस काम में हमारा विभाग मंत्रालय बिल्कुल मुस्तैदी से काम कर रहा है। अनपेक्षित बारिश के कारण से कुछ जगह परेशानी आई, लेकिन तुरंत रिपेयर और उस काम को ठीक करने का काम।
हम खड़े हैं दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे पर। जब इसका उद्घाटन हुआ था तो सपने दिखाए गए थे कि काफी सुरक्षित ये एक्सप्रेसवे है, लेकिन सड़क दुर्घटनाएं तो यहाँ आम बात है। लेकिन जो पहली बारिश हुई है, मानसून पहला जो मानसून आया है, उसमें इस एक्सप्रेसवे की पोल खुल गई है। राजधानी दिल्ली से माया नगरी मुंबई को जाने वाला ये एक्सप्रेसवे है, लेकिन जगह जगह जो सड़क है वो पूरी तरह धंस चुकी है। जो रेलिंग है, रेलिंग भी कटाव के कारण एक तरीके से हवा में लहरा रही है। इस तरह की स्थिति इस एक्सप्रेसवे की हो गई है। और मेंटेनेंस की बात करें तो मेंटेनेंस जिस दिन से ये एक्सप्रेसवे बना है तभी से आए दिन मेंटेनेंस चल चल रहा है। ऐसे में जो एक्सप्रेसवे का जो लोगों को उम्मीद थी वो उस उम्मीद पर यह एक्सप्रेसवे खरा नहीं उतर रहा है। और अब जो काफी दिन हो चुके हैं, बारिश भी थम चुकी है, लेकिन अभी भी जगह जगह एक्सप्रेसवे के इसी तरह के हालात हैं। एक्सप्रेसवे जगह जगह से उखड़ा हुआ है, टूटा हुआ है, जो कटाव है वो लगा हुआ है, जिसके कारण दुर्घटना का कारण बन रहा है। साथ ही आए दिन दुर्घटनाएं भी हो रही हैं। जब इस पूरे मामले में हमने केंद्रीय राज्य मंत्री हर्ष मल्होत्रा से बात की तो उनका कहना था कि जैसे ही, क्योंकि बहुत ज्यादा बारिश राजस्थान में हुई है, इस तरह इस तरह के हालात बने हैं, लेकिन धीरे धीरे मेंटेनेंस की जा रही है और धीरे धीरे मरम्मत करा के पूरा एक्सप्रेसवे को सही करा दिया जाएगा, इस तरह का उन्होंने आश्वासन दिया है। लेकिन बारिश थमे तीन से चार रोज हो चुके हैं, लेकिन हालात अभी भी जस के तस हैं और एक्सप्रेसवे पूरी तरह खराब हो चुका है और लोगों की उम्मीदें पर यह एक्सप्रेसवे खरा नहीं उतर रहा है, क्योंकि इसमें काफी तकनीकी खामियां हैं। आशीष शर्मा, न्यूज़ अठारह, दौसा।
रक्षाबंधन का पर्व भीलवाड़ा में हर्षोल्लास के साथ मनाया जा रहा है और इसके चलते आज रेजिडेंट डॉक्टर्स बहनें और I M A का डेलीगेशन सांसद दामोदर अग्रवाल के घर पर पहुंचा और राखी बांधकर रक्षा करने का वचन लिया। कोलकाता में घटना को लेकर डॉक्टर बहनों ने सांसद अग्रवाल से सेंट्रल प्रोडक्शन एक्ट लागू करने की मांग भी रखी है, तो वहीं सांसदों ने उन्हें मांगों को लेकर आश्वासन भी दिया।
घटना के बाद डॉक्टर लगातार हड़ताल पर हैं और आज रेजिडेंट डॉक्टर्स का एक डेलीगेशन और अन्य डॉक्टर्स सांसद दामोदर अग्रवाल के घर पहुंचे हैं। देखिए, रक्षा सूत्र बांध रहे हैं, राखी का त्योहार सांसद दामोदर अग्रवाल के साथ मना रहे हैं। बात करते हैं, क्या संदेश देना चाहते हैं ये। देखिए, डॉक्टर्स यहाँ सुबह पहुंच चुके थे, अभी राखी बांध रहे हैं। कहीं ना कहीं जो रक्षा का वचन है वो सांसद महोदय से ले रहे हैं। बात करते हैं इनसे।
क्या कैसे यहाँ पे पहुंचे हैं और क्यों राखी बांध रहे हैं?
गुड मॉर्निंग, हैप्पी रक्षाबंधन। यहाँ आने का हमारा मकसद यही है, जो कोलकाता में हमारी महिला रेसिडेंट के साथ जो दुर्घटना घटित हुई है, जो उसके साथ मर्डर और रेप का केस हुआ है, वो हम चाहते हैं कि डॉक्टर तो क्या लेकिन और कोई भी नॉन मेडिको या किसी भी बेटी के साथ नहीं होना चाहिए। तो उसके लिए हम डॉक्टर के लिए तो सेंट्रल प्रोटेक्शन एक्ट लागू होना चाहिए। हमारा कहना है कि हमें सुरक्षा के लिए आ, कोई ऐसा एक्ट प्रोवाइड किया जाए जैसे कि सेंट्रल प्रोटेक्शन एक्ट, और भीलवाड़ा में भी लोकल स्तर पे हमें जितना हो सके उतना सेफ्टी के लिए प्रबंध किया जाए। और ये अगर बात है तो वो अगर आगे प्रधानमंत्री तक या फिर अगर पहुंच जाए तो ज़्यादा बेटर है।
ये कहीं ना कहीं अपनी बात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंचाने के लिए यहाँ पर आए हैं, राखी बांधिए। सांसद दामोदर अग्रवाल भी हमारे साथ बात करते हैं। बहनों को बहुत उम्मीद है, रक्षा का वचन मांगना आई है, बात पहुंचाने आई है पी एम साहब तक आपके मार्फत से।
सर्वप्रथम पवित्र रक्षाबंधन की सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। और जैसा आज रेजिडेंट डॉक्टर्स ने अभी रक्षा सूत्र बांधते समय जो मुझसे अपेक्षाएं की, मैं इन अपेक्षाओं को, इनकी इन आवश्यकताओं को केंद्र सरकार तक पहुंचाने का।
और इसके साथ मारो राजस्थान में आज के लिए इतना ही। आगे देखिए खबर दोपहर।